अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my another new vlog। और आज फिर से daily routine लेके आई हूँ। और पता क्या है, मेरे व्लॉग्स जो हैं वो बहुत सिंपल होते हैं। अगर आपको सिंपल लाइफस्टाइल पसंद है तो मैं उम्मीद करती हूँ कि आप मेरे साथ रहेंगे। और मैं शेयर करती हूँ जी अपना लाइफस्टाइल आप लोगों के साथ। लाइफस्टाइल मीन्स कि जस्ट जो घर में हो रहा होता है मैं आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। कोई स्क्रिप्टेड चीज़ें नहीं होती कि अच्छा आज यूट्यूब की वीडियो करनी है, ब्लॉग करना है तो ये करना है, ऐसा नहीं होता। जैसे जैसे फ़्लो में लाइफ जा रही होती है मैं आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। और आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया जितने मेरे न्यू सब्सक्राइबर हैं, जितने पुराने सब्सक्राइबर हैं, जो मेरे सपोर्टर हैं, आप लोगों का दिल से मैं जो है वो शुक्रिया अदा करती हूँ।
नमाज़ बहुत ज़रूरी है, आप ख़ुद भी नमाज़ पढ़ें और स्पेशल जो है ना वो अपने बच्चों को इस चीज़ की ज़रूर तरगीब दें। ख़ुद नमाज़ पढ़ ली और बच्चों को नहीं बोला तो फिर कोई फ़ायदा नहीं है। आपने इनको ये चीज़ सिखानी है। और मेरी भी आजकल यही कोशिश है कि मैं अपने बच्चों को नमाज़ की ज़रूर तरगीब दूँ, उनको कुरान पढ़ाएँ, नमाज़ पढ़ाएँ। दीन की तालीम बहुत ज़रूरी होती है, बहुत ही ज़रूरी।
आज मैं आपके लिए बना रही हूँ जी आलू की दाल। आलू की दाल जो होती है बेसिकली उसमें ये होता है कि आलू बॉईल करके मैश करके ना दाल की तरह बनाते हैं, अंदर जो है ना वो एंड में डालते हैं। और मेरे पास पड़ा हुआ है जी आज बंद गोभी का छोटा सा पीस, बंद गोभी बनाऊंगी, साथ में राइस बॉईल करूँगी।
अच्छा, आज का जो वॉइस ओवर है ना बहुत मुश्किल है। आज मैंने ना एक अपनी गलती पकड़ी है जो कि आप लोग इतने लोग मेरी वीडियोस देख रहे होते हैं और मुझे बिल्कुल नहीं बताते। ये गलत बात होती है ना। मैं ये चाहती हूँ कि आप मेरी वीडियो गौर से देखा करें और अगर मेरे बोलते हुए या आपको कुछ समझ समझ आए कि मैं एक वर्ड बार बार बोल रही हूँ या मेरी ए, कहते हैं लहजे में कुछ गलती है या मेरे वॉइस ओवर में कोई मिस्टेक है तो आपको मुझे ज़रूर बताना चाहिए। मेरी भाभी, बड़ी भाभी जो है, उन्होंने एक बहुत अच्छा पॉइंट नोट किया और वाकई आज मुझे इतनी मुश्किल हो रही है, मैं ये तीसरी दफ़ा ना ट्राई कर रही हूँ कि मैं वॉइस ओवर करूँ, लेकिन मैं नहीं कर पा रही। आप लोगों के साथ वीडियोस शेयर करते करते वो मेरी आदत बन चुकी थी इस, और कहते हैं ना आदत जाते जाते जाती है। एक दिन आप ट्राई करें, थोड़ी सी मिस्टेक्स होंगी आपसे, फिर next day next day next day आहिस्ता आहिस्ता जाती है। लेकिन मेरी आज कोशिश होगी कि मैं ये ये आदत ना दोहराऊं और आपने भी नोटिस करना है, मेरी पिछली वीडियोस देखनी है, फिर आज वाली जो वीडियो है ये भी देखनी है, फिर मुझे बताना है कि क्या थी वो बात। अगर आप मुझे वो बात बता दें, यकीन करें यकीन करें एक गिव अवे होगा। नेक्स्ट vlog में मैं आप लोगों को बताऊंगी।
Aloo ki dal यहाँ पे मैं बना रही हूँ, प्याज काट लिए हैं, अदरक लहसुन ब्लेंड कर लिए हैं मैंने, साथ में बना रही हूँ बंद गोभी, इसको मैंने काट लिया है। आलू हमने बिल्कुल मैश कर लेने हैं, इस तरह से मैश करना है ना कि जैसे हम लोग बनाते हैं ना आलू की टिक्कियाँ, इस तरह से। प्याज ब्राउन किए हैं, इसके अंदर साबित गरम मसाला ऐड किया है, थोड़ा सा फ्राई करना है, अदरक लहसुन डालना है। अच्छा, इसके अंदर ज़ीरा, धनिया, मिर्चें, हल्दी, नमक ऐड करना है, गरम मसाला पाउडर ऐड करना है, फिर वो आलू डाल देने और पानी डाल देना है, बस। ऑमलेट सिंपल सा बनाया है। और देखें पानी इतना मैंने ऐड किया था, अब आधा रह गया है। अंडा जो हम लोग बना रहे हैं उसको क्या करना है, बारीक बारीक काट लेना है। काट के हमने ये जो aloo ki dal बनाई है इसके अंदर डाल देना है इसको। बंद गोभी मेरी रेडी हो गई थी, मैंने कोई पानी नहीं डाला। आपको पता है ऑलरेडी ये वेजिटेबल बहुत जल्दी बन जाती है, बहुत मज़े की होती है। मैंने इसके अंदर ऐड कर दिया है जो मैंने ऑमलेट बनाया था। इसको थोड़ी देर के लिए हम लोग पकाएंगे, बहुत मज़े की होती है। आपने राइस के साथ ट्राई करनी है। आजकल गर्मियाँ होती हैं, गर्मियों में ना इस तरह के सालन बहुत अच्छे लगते हैं। सब्ज़ी ठंडी होती है, दाल बहुत अच्छी लगती है। इस तरह के सालन गर्मी में खाने चाहिए, गोश्त कम से कम खाना चाहिए। अगर आपका दिल करता है आप लोग खा लें, लेकिन मेरा बिल्कुल नहीं दिल करता, लेकिन बच्चों के लिए ना मजबूरी होती है, इसलिए बनाना होता है। अब मैंने इसके अंदर धनिया काट के डाल दिया है। हमारा सालन aloo ki dal रेडी हो चुकी है, बहुत मज़े की है। आप इसको पराठे के साथ खाएं, रोटी के साथ खाएं, नान के साथ खाएं, राइस के साथ खाएं, बहुत ही टेस्टी होती है। मैं आज बना रही हूँ जी राइस इसके साथ। राइस भी मेरे बॉयल हो गए थे और सालन भी रेडी हो गए थे और बच्चों को बहुत भूख भी लग रही थी। कल से इनका स्कूल शुरू हो रहा है, वो एक अलग से टेंशन। मिनसा को और ज़ारा को मैंने पार्लर लेके जाना है, उनकी हेयर कटिंग करवानी है और ऊपर से थी मेरी बर्थडे। आज मेरे हस्बैंड और बच्चों ने दिया मुझे सरप्राइज़। मैंने आज तक नहीं काटा केक, यकीन यकीन करें। और आज वॉइस ओवर इतना मुश्किल हो रहा है, इतना मुश्किल हो रहा है, मैं आपको क्या बताऊं। लेकिन उस आदत को मैंने ख़त्म करना है, इस वजह से स्लोली स्लोली आप लोगों के साथ आज बात कर रही हूँ। मेरी बर्थडे थी, अजलान सोया हुआ था, इतनी मुश्किल से मैंने उसको उठाया, लेकिन आधा सोया आधा जागा और फिर मैंने केक काटा। अम्मी आई हुई थी, सोनिया आई हुई थी, मैंने सोचा कि चलें बना लेते हैं सैलड। और मेरे घर का जो सैलड है ना वो बहुत फेमस है, बहुत सिंपल है। आप कहेंगे जी ये तो सिंपल सा सैलड है, ये तो सबको बनाना आता है, लेकिन जैसे मैंने बनाया ना इस तरह आपने ट्राई करना है और फिर मुझे ज़रूर बताना है आपने कि सैलड बहुत मज़े का हुआ था। आप ही कह लें या आंटी कह लें, अब हम लोग हमारे फोर्टीज़ में हैं, अगर आप मुझे आंटी भी कह लें तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता। देखिए जो उम्र होती है ना वो इंजॉय करने के लिए होती है, चाहे आप यंग हैं, आप मिडिल एज में हैं, आप बूढ़े हैं, तो अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए। अल्लाह की बहुत सारी नेमतें हैं, आपको सेहतमंद होना चाहिए। हर उम्र को एंजॉय करें, परेशान नहीं हों और दूसरों को भी परेशान ना करें।
अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी खुश हूँ कि उम्र के इस हिस्से में मैं हेल्दी हूँ, अपने घर में सुखी हूँ और सबसे बड़ी बात यही होती है इंसान की ज़िंदगी में कि इंसान को खुश और हेल्दी होना चाहिए। रफली मैं काट रही हूँ, अगर आप चाहें तो इनको पतला पतला काटिएगा। वैसे यूजली ना मेरे घर में सबको पतला कटा हुआ सैलड, मेरी जो सास अम्मी है उनको तो बिल्कुल इस तरह का सैलड पसंद है कि पतला पतला काटा हुआ हो ना। लेकिन मैं अभी जल्दी में थी, यहाँ पे वैसे मैंने अपनी स्पीड बढ़ाई हुई है। अगर मैं स्लो में चलाती तो फिर आपने कहना था कि सारी वीडियो में सलाद बनाती रही हूँ, इस वजह से मैंने स्पीड हाई कर दी थी, लेकिन आप लोगों के साथ मैंने रेसिपी शेयर तो करनी थी ना, इस वजह से। लेमन लिया हुआ है एक, धनिया भी आया हुआ था घर में, और साथ में मैं दूसरा काम ये कर रही थी कि ढूंढ रही थी लंच बॉक्सेस। ये लंच बॉक्सेस मैं लेके आई थी बांग्लादेश से, बहुत अच्छे थे, कोरियन मेड इन कोरिया थे। वहाँ पे ना बहुत सारी कोरिया की चीज़ें थी और प्राइसेस भी काफ़ी अच्छी थी, इस वजह से फिर मैं ज़्यादा नहीं लेके आई थी। लेमन लेना है हमने एक, विनेगर लेना है, इसके साथ साथ ब्लैक पेपर लेनी है, सॉल्ट ले सॉल्ट लेना है, और अगर आपके पास ऑलिव ऑयल है तो वो इस्तेमाल करना है। मेरा ऑलिव ऑयल ख़त्म हुआ हुआ है और मैं गई भी नहीं हूँ। और आजकल ये जो आसपास दुकानें हैं ना, यहाँ पे प्राइसेस बहुत ज़्यादा हैं, इस वजह से मैं कह रही थी कि आल्डी वगैरह जाऊँगी, वहाँ पे जाके जितनी भी ये ज़रूरत की छोटी छोटी चीज़ें होती हैं ना वहाँ से ले आऊँगी। प्राइसेस बहुत अच्छी होती हैं और यहाँ पे आजकल आप यकीन करें बहुत ज़्यादा हाई हैं प्राइसेस। तो इनको हम लोग मिक्स कर लेंगे। ये ड्रेसिंग हमारी रेडी हो गई, इसको हम सलाद के ऊपर डाल देंगे और हमारा यम्मी यम्मी किस्म का जो है ना सैलड रेडी हो गया। और बच्चों ने भी बहुत इन्जॉय किया, बड़ों ने भी इंजॉय किया। और सबसे बढ़कर मुझे जो प्याज है ना इसके अंदर बहुत मज़े के लगते हैं और गर्मी में ना खाने चाहिए। रेड वाला अनियन हो वो ज़्यादा अच्छा होता है, लेकिन वाइट अनियन भी कोई इतना बुरा नहीं होता। तो मुझे उम्मीद है कि आज आपको मेरा व्लॉग अच्छा लगा होगा, लेकिन आपने याद रखना है कि वो क्या मिस्टेक थी जो मैं बार बार करती थी, आपने मुझे ज़रूर बताना है। अगर आपने नहीं बताया तो फिर मैं ये सोचूंगी कि आप मेरे व्लॉग्स गौर से नहीं देखते। अगर आपने यहाँ तक देखा है तो फिर आपने पीछे जाके मेरा कोई व्लॉग देखना है, मुझे बताना है। अपना ख्याल रखना है, दुआओं में याद रखना है। अल्लाह हाफिज़ और फ़ी अमान।